चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास सारंग ने दिग्विजय सिंह के अरुण यादव की तारीफ वाले ट्वीट पर तंज कसा। उन्होंने कहा, दिग्विजय सिंह अब तारीफ कर रहे हैं, जबकि खंडवा लोकसभा चुनाव में यादव के टिकट पर दिग्विजय ने अड़ंगा लगाया था। मंत्री सारंग ने कांग्रेस के बीजेपी सरकार के रिपोर्ट कार्ड जारी करने पर कहा कि कांग्रेस रिपोर्ट कार्ड जरूर जारी करे, लेकिन उसमें पंद्रह महीने में अपनी सरकार का जिक्र करे। उन्होंने कहा कि कांग्रेस में सब कुछ दस जनपद से ही तय होता है। कांग्रेस के रामनवमी मनाने पर सारंग ने कहा कि कांग्रेस हमेशा धर्म और हिंदुओं का राजनीतिक इस्तेमाल करती है। उन्होंने आरोप लगाया कांग्रेस के नेता उन लोगों को संरक्षण देते हैं जो बेटियों से छेड़छाड़ करते हैं। एमपी में किसी तरह की गुंडागर्दी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। आइए आपको सुनवाते हैं क्या कुछ कहा चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास सारंग ने।
दिग्विजय सिंह जी अभी तारीफ कर रहे हैं, इसका क्या मतलब? असली तो जब खंडवा लोकसभा चुनाव के समय अरुण यादव जी सबसे सशक्त कांग्रेस के प्रत्याशी हो सकते थे, उस समय तो टंगड़ी अड़ा दी। अब बात करने से क्या होगा? कभी कमलनाथ जी उन्हें मंदिर ले जाकर पूजा करते हैं और कभी दिग्विजय सिंह जी उनकी तारीफ करते हैं। तो ये ढकोसलेबाजी से संगठन नहीं चलते। अच्छा होता कि इतनी ही चिंता दिग्विजय सिंह यदि खंडवा लोकसभा के उपचुनाव के समय अरुण यादव जी की कर लेते तो शायद उनका भविष्य ठीक हो सकता था, परंतु उस समय तो उनका बेड़ा गर्क कर दिया। अब कमलनाथ जी ने क्योंकि उन्हें मंदिर ले जाकर अपनी तरफ घसीटने की कोशिश की है, तो दिग्विजय सिंह जी अपनी तरफ घसीट रहे हैं। ये केवल कांग्रेस की गुटबाजी का परिणाम है। जो अच्छी बात है, करें, जरूर करें, परंतु वो जो रिपोर्ट कार्ड तैयार करें उसका पहला पेज इस बात का भी जरूर लिख दें कि जब वो पंद्रह महीने मध्य प्रदेश में मंत्री थे और कमलनाथ जी मुख्यमंत्री थे तो मध्य प्रदेश का बेड़ा गर्क क्यों हुआ। बहुत अच्छी बात है, वो हमारा रिपोर्ट कार्ड बना है पब्लिक डोमेन में, तो हम हर समय अपने आप को रखना चाहते हैं। हम तो चाहते हैं कि जनता के बीच हमारी परफॉर्मेंस को लेकर हर समय हम स्वयं अपनी रिपोर्ट कार्ड देते हैं, परंतु वो कांग्रेस के नेता जो मंत्री रहे पंद्रह महीने, वो ये जरूर बताएं कि उनके विभाग में उनने भ्रष्टाचार कितना किया। वो ये जरूर बताएं कि मध्य प्रदेश में कमलनाथ की सरकार के समय एक समानांतर अर्थव्यवस्था, जो भ्रष्टाचार की अर्थव्यवस्था थी, वो क्यों फल फूल रही थी। वो निश्चित रूप से रिपोर्ट कार्ड बनाए, परंतु अपनी कारनामे को भी उस रिपोर्ट कार्ड में जरूर दर्ज करें। कांग्रेस भगवान को केवल अपने राजनीतिक उपयोग के लिए याद करती है। हम तो पहले से कहते आए, वैसे तो हर हिंदू को रामनवमी मनानी ही चाहिए। अब कमलनाथ जी कुछ कह रहे हैं, रागिनी जी कुछ कह रही हैं, दिग्विजय सिंह जी का अपना अलग राग है।
राहुल गांधी चुनाव के समय कोट के ऊपर जनेऊ पहन लेते हैं और बाकी समय वो धर्म को और भगवान को भूल जाते हैं। तो इससे कांग्रेस की रीति नीति और नीयत का पता लगता है। कांग्रेस भगवान का उपयोग, धर्म का उपयोग केवल राजनीति के समय करना चाहती है और इसीलिए तो वो धड़ाम से नीचे गिर रही है। कांग्रेस में प्रदेश स्तर पर कुछ नहीं होता, फटकार लगती है या पुचकार होती है वो दस जनपद से ही होती है। यही तो सबसे बड़ी कांग्रेस की दिक्कत है। यदि इतने वरिष्ठ नेता खुद के अनुशासन में काम नहीं कर सकते और हर बात के लिए दस जनपद की ड्योरी पर जाकर नाक रगड़नी पड़े तो इससे ज्यादा और दुर्भाग्यपूर्ण क्या हो सकता है। ये देखिए, जिस शाहिद कबाड़ी को लेकर कांग्रेस के नेता उसको संरक्षण देने की बात कर रहे हैं, उसने इस तरह से महिला के साथ मारपीट की और ये प्रकरण मीडिया के माध्यम से ही संज्ञान में आया था। मैं मीडिया को बहुत बधाई दूंगा कि मीडिया ने ये मामला संज्ञान में लाकर ये बताया था कि इस तरह से उस व्यक्ति ने एक घर में घुसकर घर में रह रही तीन महिलाओं के साथ मारपीट की और ऐसे लोगों को क्या संरक्षण देने की बात कांग्रेस कर रही है? कांग्रेस तुष्टिकरण की राजनीति को आगे बढ़ाना चाहती है। कांग्रेस हर चीज को धर्म के पर्दे में देखना चाहती है। ऐसी घटना करने वाला कोई भी व्यक्ति भोपाल और मध्य प्रदेश में सुरक्षित नहीं रहेगा और उसको नेस्तनाबूद किया जाएगा। ऐसी घटना कोई करेगा तो वो कानून के दायरे में आएगा और उसके खिलाफ कार्रवाई होगी और ऐसे लोगों को, को जो संरक्षण देंगे उनके खिलाफ भी कार्रवाई होगी।